आज हम बनाएंगे Mixed Beige की सूकी सबजी इस सबजी को बनाना बहुत ही सिंपल है और इस सबजी को खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है इस सबजी को आप Lunchbox में भी दे सकते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मेरे एक चोटी सिर्यूकेस्ट है अगर आप लोग ने मेरे चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जएए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें लिजिए और मेरे आज की वीडियो अच्छा लगा तो लायक कीजिए और गरम होने देंगे तो अभी ओयल गरम हो चुका है इसमें डाल देंगे अदा चमच साबुदी जीरा और उसे के साथ इसमें डाल देंगे अदा चमच राई यानि की सरसो और उसके बाद इसमें डाल देंगे अदा चमच पांच पुरन अभी इनको हलका सा चटकने देंगे और अभी इसमें डाल देंगे हरी मिर्च कटी हुई और साथी साथ इसमें डाल देंगे पाच्चे कटी हुई लेसन को और अभी इनको हलका सा फ्राइ के लेंगे हरी मिर्च और लेसन को मैंने हलका सा फ्राइ के लिया है अभी इसमें डाल देंगे प्यास कटी हुई तो मैंने यहाँ पे एक बरे साइस की प्यास को बारिक कट करके डाल दिया है अभी प्यास को अच्छी तरह से फ्राइ करेंगे तो देख सकते हैं प्यास हमारा अच्छी तरह से फ्राइ हो चुका है गैस के फ्लैम को लोग कर देंगे इसमें डाल देंगे आदा चमछ हल्दी पौडर और अच्छी तरह से, मिक्स कर लिएंगे अभी मैंने यहांपर ले लिया है कुछ सबजी जिनने मैंने अच्छी तरह से काट कि अच्छी तरह से दो तिन बर वश कर लिया है मेरे पास जो भी available सबजी था ता मैंने वही ले लिया है अगर आपके पास और भी कोई सबजी हो तो आप इस सबजी में add कर सकते हैं और सबी सबजी को डालने के बाद अच्छी तरह से mix के लिए पहले तो मैंने अच्छी तरह से सबी सबजी को mix के लिया है अभी इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्ष पाउडर एक चमच डाल देंगे एक चमच धिनिया पाउडर उसे के साथ इसमें डाल देंगे एक चमच किचेन किंग मसाला इस मसाला डालने से सबजी का टेस्ट बहुती बरिया आता है और इन सभी मसाले को डालने के बाद अ पीडियम फ्लेम पे रखें अभी पास मीनिट हो चुगा है डखकन को अटाएंगे और सब्जी को एक पार चेक करेंगे तो अभी देख सकते हैं सब्जी जो है वह आदा कुख हुआ है अभी पूरी तरह से कुख नहीं हुआ है तो अच्छे से मिक्स करेंगे तो देख सकते है मैंने सब्जी को एक बार अच्छे से मिक्स करिया है अभी इसमें डाल देंगे कश्टूरी में ती तो इस तरह से हाथ पे लेके क्रश करके डाल देंगे और उसके बाद इसमें डाल देंगे आमचुर पाउडर अगर आपके पास चाट मसाला हो तो आप वो भी डाल सकते हैं आमचुर पाउडर और चाट मसाला डालने से इस सब्जी का टेस्ट जो है वो बहुत ही चरपटा सा लगता है कारे में तो अभी इन सबी को अच्छी तरह से फिर से मिक्स करें लेंगे और मिक्स करने के बाद फिर से डखन से डखना रख देंगे गेस को लो फलम पे रखके पाश मिनिट के लिए तो अभी देख सकते हैं पाश मिनिट हो चुका है डखकन को हटाएंगे तो हमारा जो सब्जी है वो पूरी तरीके से पक चुका है तो अभी फिर से अच्छी तरह से मिक्स कहिए लिए और मिक्स कहिने के पाद अभी इसमें डाल देंगे कटी हुई हरा और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और गेस के व्लेम को अफ कर देंगे तो लीजी हमारा मज़ेदार सूकी सबजी बनकर तयार है तो आप इस सबजी को पूरे के साथ भी का सकते हैं चावल के साथ भी का सकते हैं रोटी के साथ भी का सकते हैं काने में बहुत ही टेश्टी बस इतना ही, बाइफ देंज!